हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का सत्या एक्सीलेंट यूट्यूब चैनल पे। तो फाइनली आज की डेट में आईटीआई छात्रों का टाइम टेबल जारी कर दिया गया। जितने भी छात्र आईटीआई का कोर्स कर रहे हैं, चाहे वो फर्स्ट ईयर के हैं या सेकेंड ईयर के हैं या छः मंथ का कोर्स करें, उन सभी का यहाँ पर टाइम टेबल जारी कर दिया गया। इस टाइम टेबल के अंतर्गत मैं आपको जानकारी देने वाला हूं कि कब आपका एग्जाम होने वाला है और इसकी प्रक्रिया क्या होने वाली है, कब इसका यहाँ पर फीस जमा होगा, सारी प्रक्रिया मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे ही साथियों आप नीचे आते हैं स्क्रॉल करते हुए, तो यहाँ पर इस सब्जेक्ट पे यहाँ पर मतलब कि जिस विषय पे इन्होंने ये नोटिफिकेशन जारी किया है उसके अंतर्गत इन्होंने साफ तौर पे लिखा गया है कि digital schedule of examination for session 2020 से 22, मतलब जो छात्र टू ईयर का कोर्स करें और 2000 यहाँ पर 21 से जो 23 है, जो इस समय फर्स्ट ईयर के छात्र हैं और 2021 से 22 है, मतलब कि वन ईयर का कोर्स करें या छः मंथ का कोर्स करें, उन सभी के लिए ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके बारे में आपको फुली जानकारी देने वाला हूँ। यदि आप इसका डाउनलोड करना चाहते हैं पीडीएफ, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, आप वहां से इसका पीडीएफ आसानी से डाउनलोड भी कर सकते हैं। जैसे ही साथियों आप स्क्रॉल करते हुए यहाँ पर नीचे आएंगे तो सबसे पहला आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा one year course, two year course और फर्स्ट ईयर और छः मंथ के कोर्स के अंतर्गत जो यहाँ पर डेट जारी की गई उसके, तो यहाँ पर कुछ एक्टिविटी और टेंटेटिव डेट और रिमार्क के अंतर्गत यहाँ पर जानकारी दी गई है। देखिए इसमें आपका जो एक्टिविटी होगा प्रोफाइल वेरिफिकेशन बाय कैंडिडेट का, मतलब कि आप सभी को मालूम है हर समय जब भी आईटीआई में आप एडमिशन लेते हैं, नए छात्र हैं, तो उसमें आपका क्या किया जाता है, प्रोफाइल वेरिफिकेशन किया जाता है। मतलब कि जो इसमें प्रोफाइल वेरिफिकेशन करके ये यहाँ पर सबमिट किया जाता है कि हमारा ये गलत था, इसको हम सही कर लेते हैं, जो भी यहाँ पर गलती थी प्रक्रिया थी उसमें आप सही कर सकते हैं। एक तरह से कहें तो यहाँ पर करेक्शन की प्रक्रिया चलती है। और इसका जो यहाँ पर ऑफिशियल डेट जो जारी किया गया, ये जो जारी किया गया पंद्रह चार दो हज़ार बाईस से पंद्रह पाँच दो हज़ार बाईस तक, मतलब कि ये जो प्रक्रिया केवल एक मंथ तक चलने वाली है, जिसमें आप इसमें करेक्शन प्रोफाइल अपना आसानी से कर सकते हैं, ये आपके लिए सुविधा होगी। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है जो कि रेगुलेशन और यहाँ पर प्रोफाइल ग्रीवेंस का। तो जब यहाँ पर आप इसका मौका देंगे तो ये आपका जो डेट इसका जारी किया गया, जो कि nodal ITI state R D S T E के अंतर्गत सोलह पाँच दो हज़ार बाईस से आपका तीस पाँच दो हज़ार बाईस तक इसका जारी किया गया है। यदि बात करें साथियों इसकी क्राइटेरिया और फीस अटेंडेंस की डेट की कि ये प्रक्रिया कब से चालू होगी, तो सोलह छः दो हज़ार बाईस से पंद्रह सात दो हज़ार बाईस तक इसकी प्रक्रिया चलेगी, जिसमें इसमें एलिजिबिलिटी जो भी आपके उसका अपलोड किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर इसका जो मार्क है, असिस्टेंट मार्क जो है वो कॉलेज की तरफ से अपलोड किया जाएगा। जो अटेंडेंस है आपका वो भी यहाँ पर सबमिट किया जाएगा। फीस पेमेंट और सीबीटी एंड प्रैक्टिकल का जो एग्जाम का जो यहाँ पर फीस है वो भी आपका यहाँ पर सारी प्रक्रिया उस समय चलेगी सोलह छः दो हज़ार बाईस से पंद्रह सात दो हज़ार बाईस तक। नीचे आप आ जाते हैं तो यहाँ पर आपका प्रैक्टिकल एग्जाम के बारे में जानकारी दी गई। तो इसमें कई तरह के इस समय किया जाएगा, जो कि पहले था केवल आपका टाइम टेबल जारी कर दिया गया, उसके बाद एडमिट कार्ड जारी किया गया, उसके बाद आपका एग्जाम होगा। लेकिन यहाँ पर कुछ यहाँ पर अलग अलग तरीके से किया जाएगा इस बार, जैसे कि ग्यारह सात दो हज़ार बाईस से पंद्रह सात दो हज़ार बाईस तक प्रैक्टिकल सेंटर मैकिंग चलेगा। उसके बाद अठारह सात दो हज़ार बाईस से बाईस सात दो हज़ार बाईस तक प्रैक्टिकल एच टी डाउनलोडिंग की प्रक्रिया चलेगी। उसके बाद यहाँ पर आपका, यहाँ पर एच टी मतलब बहुत सारे छात्र नहीं समझ पा रहे हैं। देखिए प्रैक्टिकल का जो यहाँ पर एच टी मतलब कि जो हॉल टिकट डाउनलोडिंग की प्रक्रिया चलेगी वो आपका अठारह सात दो हज़ार बाईस से आपका बाईस सात दो हज़ार बाईस तक चलेगा। उसके बाद जो यहाँ पर एग्जाम आपका कराया जाएगा एक आठ दो हज़ार बाईस के बीच और पंद्रह आठ दो हज़ार बाईस के बीच आपका जो कराया जाएगा वो आपका प्रैक्टिकल एग्जाम करेगा। मतलब कि एक आठ से पाँच आठ तक आपका चलेगा प्रैक्टिकल का एग्जाम। इसमें है जो कॉलेज के ऊपर निर्भर करता है कि वो आपका प्रैक्टिकल के एग्जाम किस डेट को कराता है। नीचे आप आ जाएंगे तो दो आठ दो हज़ार बाईस से अठारह आठ दो हज़ार बाईस तक इसमें प्रक्रिया चलेगा प्रैक्टिकल मार्क अपलोड का। ये जो कॉलेज का यहाँ पर अपलोडिंग का प्रक्रिया चलेगा तो कॉलेज वाले अपलोड करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं नीचे, तो यहाँ पर सीबीटी एग्जाम मतलब कि ऑनलाइन जो परीक्षा हो रही है उसकी यहाँ पर डेट जारी किया गया। तो देखिए इसमें जो ट्रेंटिव जो सेंटर मैपिंग की जो प्रक्रिया चलेगी वो एक छः दो हज़ार बाईस से आपका छः सात दो हज़ार बाईस तक चलेगी और आठ सात दो हज़ार बाईस से बारह सात दो हज़ार बाईस तक इसका फाइनल सेंटर मैपिंग किया जाएगा। मतलब कि इसी कॉलेज पे आपको जाना है एग्जाम देने। इसके बाद साथियों यहाँ पर आप देख लीजिए नीचे चौदह सात दो हज़ार बाईस से बाईस सात दो हज़ार बाईस तक जो कि hall ticket generation and downloading की प्रक्रिया चलेगी और तेईस सात दो हज़ार बाईस से तीस सात दो हज़ार बाईस ये आपका सीबीटी एग्जाम का अलग रहेगा। देखिए इसमें एडमिट कार्ड जो आपका रहेगा सीबीटी एग्जाम का अलग रहेगा और प्रैक्टिकल एग्जाम का अलग अलग आपको टाइम टेबल मिलने वाला है, तो इसको आपको कोई भी घबराने की बात नहीं है। इसके बाद तेईस सात दो हज़ार बाईस से तीस सात दो हज़ार बाईस तक सेंटर मैपिंग ग्रीवेंस का यहाँ पर कार्यक्रम चलेगा और जो आपका सीबीटी एग्जाम होगा वो आठ आठ दो हज़ार बाईस से उन्नीस आठ दो हज़ार बाईस तक चलने वाला है सीबीटी एग्जाम, ध्यान रखिएगा। इसके बाद जो आपका रिजल्ट आएगा, देखिए यहाँ पर पहले ही जारी कर दिया गया कि जो आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा वो सत्ताईस आठ दो हज़ार बाईस को जारी किया जाएगा, जो कि इसमें रिजल्ट डिक्लेरेशन साफ साफ यहाँ पर लिखा भी गया है। नीचे आप आ जाते हैं स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर आपको सेकेंड ईयर कोर्स मतलब कि जो छात्र टू ईयर का कोर्स करें उनके लिए भी यहाँ पर जानकारी है कि इनका जो प्रोफाइल और वेरिफिकेशन का जो यहाँ पर चलेगा प्रक्रिया वो पंद्रह आठ चार दो हज़ार बाईस से पंद्रह पाँच दो हज़ार बाईस तक चलेगा, जिसमें यहाँ पर generated dummy H T profile grievance portal will be open, जो करेक्शन प्रोफाइल है और करेक्शन कंप्लीट जो करना चाहते हैं टू स्टेप जो यहाँ पर वेरिफिकेशन होता है वो करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। इसके लिए केवल आपको एक मंथ का टाइम दिया जाएगा, पंद्रह चार दो हज़ार बाईस से पंद्रह पाँच दो हज़ार बाईस। ये जो जानकारी है सेकेंड ईयर के लिए है। नीचे आप आ जाएंगे स्क्रॉल करते हुए तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा जो कि रेगुलेशन ऑफ प्रोफाइल ग्रीवेंस का जो यहाँ पर डेट जारी किया गया वो सोलह पाँच दो हज़ार बाईस से तीस पाँच दो हज़ार बाईस तक चलेगा, जो कि नोडल आईटीआई या स्टेट आरडीएसडी के अंतर्गत किया जाएगा। नीचे आप आ जाते हैं तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो एफ है अटेंडेंस फीस जो है इसका जो यहाँ पर प्रोसेस चलने वाला है सोलह छः दो हज़ार बाईस से आपका पाँच सात दो हज़ार बाईस तक इसका प्रोसेस चलने वाला है, जिसमें यहाँ पर आप इसकी एलिजिबिलिटी अपलोड होगी। और यहाँ पर जो इसमें फॉर्मेटिव असेसमेंट जो मार्क होता है उसका यहाँ पर जिक्र किया गया और यहाँ पर सेशनल जो मार्क होता है वो यहाँ पर अपलोड किया जाएगा इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। अटेंडेंस भी यहाँ पर लगाया जाएगा क्योंकि आईटीआई में आपका सत्तर या पचहत्तर परसेंट यहाँ पर अटेंडेंस आपका होना चाहिए। और यहाँ पर थर्ड नंबर में किया गया कि fees payment CBT and practical का, तो ये भी प्रक्रिया आपका चलेगा सोलह छः से आपका पंद्रह सात दो हज़ार बाईस तक, ध्यान रखिएगा। नीचे आप आ जाते हैं स्क्रॉल करते हुए, तो यहाँ पर एग्जाम के बारे में बताया गया। तो यहाँ पर जो एग्जाम आपका चलने वाला है ध्यान से देख लीजिए, एग्जाम जो आपका चलने वाला है प्रैक्टिकल का एग्जाम वो ग्यारह सात दो हज़ार बाईस से पंद्रह सात दो हज़ार बाईस तक इसका पहले सेंटर मैपिंग किया जाएगा। उसके बाद अठारह सात दो हज़ार बाईस से बाईस सात दो हज़ार बाईस तक इसका प्रैक्टिकल एच टी मतलब कि हॉल टिकट डाउनलोडिंग की प्रक्रिया चलेगी। तो एक आठ दो हज़ार बाईस से पाँच आठ दो हज़ार बाईस तक प्रैक्टिकल एग्जाम कराया जाएगा और दो आठ दो हज़ार बाईस से अठारह आठ दो हज़ार बाईस तक प्रैक्टिकल मार्क अपलोड किए जाएंगे। अब साथियों ये तो हो गया आपका ऑफलाइन परीक्षा जो कि प्रैक्टिकल की होगी। अब यहाँ पर जो सीबीटी एग्जाम होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इसमें जो आपका सीबीटी एग्जाम होगा वो कब कराया जाएगा, तो देखिए सीबीटी एग्जाम का भी यहाँ पर डेट जारी कर दिया गया कि एक छः दो हज़ार बाईस से छः सात दो हज़ार बाईस तक टेंटेटिव सेंटर मैपिंग की जाएगी। उसके बाद आठ सात दो हज़ार बाईस से बारह सात दो हज़ार बाईस तक फाइनल सेंटर मैपिंग होगी और चौदह सात दो हज़ार बाईस से बाईस सात दो हज़ार बाईस तक H T generation and download, मतलब कि जो हॉल टिकट है आपका वो जनरेट किया जाएगा और इसका डाउनलोड करने की प्रक्रिया चलेगी। नीचे आप आ जाते हैं तो देखिए बहुत सारे छात्रों को ये कन्फ्यूजन होगा कि सर दो बार हॉल टिकट डाउनलोड होगा। हाँ बिल्कुल दो बार डाउनलोड होगा, क्योंकि इसमें जो प्रैक्टिकल का होगा अलग से जारी किया जाएगा और सीबीटी एग्जाम का अलग से जारी किया जाएगा इस नोटिस के अनुसार। इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं आपकी एग्जाम की, तो फाइनल एग्जाम जो आपका कराया जाएगा सीबीटी का वो बीस आठ दो हज़ार बाईस से तीस आठ दो हज़ार बाईस, मतलब कि ये जो आपका एग्जाम कराया जाएगा अगस्त में कराया जाएगा, जो कि ऑनलाइन एग्जाम, ध्यान रखिएगा। इसके बाद रिजल्ट की बात करें तो इसका जो रिजल्ट जारी किया जाएगा दस नौ दो हज़ार बाईस को ये आप इसका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, जो कि ये जानकारी निकल के आ रही है आईटीआई की तरफ से। और इसका यदि आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप आसानी से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। फिलहाल साथियों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।